MP के ग्रिह मंत्री नरुत्तम मिश्रा का मथुरा सांसत पर विवादित पयान बोले हमने हेमा मालिनी तत नच्वादी नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजिना और आप देख रहे हैं दा खबरतार न्यूज तो चली बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर क्यों MP विधान सबाचुनाओं से पहले ग्रिह मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने दतिया में हेमा मालिनी को लेकर जो बात कही उससे सियासी पारा चड़ गया है दिग्विजय सिंग ने भी उन पर हमला बोला है मध्यप्रदेश के ग्रिह मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने दतिया में अपनी उपलब्धियों को गिनाने में सांसद हेमा मालिनी का जिक्र किया इस द्वरान नो ने मतुरा सांसद के बारे में विवादित बयान दिया नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि दतिया ने उडान भरी तो हेमा मालिनी को भी नचवा दिया दिग्विजय सिंग का नरुत्तम मिश्रा पर तीखा हमला नरुत्तम मिश्रा का ये विवादित बयान अब वाइरल हो रहा है जिसमें वो हेमा मालिनी पर टिपनी करते नजर आ रहे हैं। उनके इस बयान को लेकर मध्य प्रदेश के परव मुख्य मंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता दिगविजय सिंग ने हमला बोला है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा संसकारी बीजेपी के माननीय मंत्री जी का महिलाओं को लेकर वास्तविक ओचापन भी सुने। अपने दल की नेता को भी नहीं बकशते। इसी के साथ उन्होंने नरुत्तम मिश्रा का ये वीडियो भी पोस्ट किया है। दतिया से फिर चुनावी मैदान में नरुत्तम मिश्रा। जानकारी के लिए बता दे कि नरुत्तम मिश्रा का जो वीडियो वाइरल हो रहा है उसमें वो दिगज अदाकारा और मतुरा से बीजेपी सांसद हेमा मालिनी के बारे में आपत्ती जनक शब्दों का इस्तिमाल कर दिख रहे हैं दरसल वो अपने विधान सभा शेत्र दतिया में हुए विकास कारियों की चर्चा कर रहे हैं और इसी के बारे में बात करते हुए वो हेमा मालिनी के बारे में ऐसा बयान दे देते हैं माना जाता है कि दतिया की राजनीती पर नरुत्तम मिश्रा की अच्छी पकड़ है और बीजेपी ने चौथी बार भी उन्हें ही यहां से चुनावी मैदान में उतारने का भरोसा जताया है